नमस्कार किसान भाइयों, देश के विभिन्न भागों में सरसों की बुवाई प्रारंभ हो चुकी है। कुछ किसान भाई बुवाई कर चुके हैं और कुछ अगले पाँच दस दिन के अंदर बुवाई कंप्लीट कर लेंगे। देखिए दोस्तों, किसी भी फसल का उत्पादन बाद में आता है। सबसे पहली जो प्रक्रिया होती है वो होती है जमाव की। अगर आपकी फसल का जमाव और उसकी प्रारंभिक अवस्था अच्छी चले तो संभावना बन जाती है कि आपकी फसल से उच्चतम उत्पादन आपको मिल जाएगा। और यदि उच्चतम उत्पादन हमें हमारी फसल से मिल जाए तो फिर अत्यधिक लाभ की भी आशंका जो है वो बन जाती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किन दो खादों का प्रयोग करके आप सरसों की फसल के अंदर बेहतर जमाव, बेहतर ग्रोथ और रोग प्रतिरोधक क्षमता अपनी सरसों की फसल के अंदर विकसित करा सकते हैं। इन सभी के आधार पर आपको सरसों की फसल से उत्पादन बेहतर मिलेगा और फिर बेहतर लाभ की गारंटी बढ़ जाती है। देखिए दोस्तों, अलग-अलग स्थानों पर डीएपी अथवा एनपीके का प्रयोग किया जाता है और इसी के साथ potash और sulphur, ये दो तत्व ऐसे हैं जो सरसों की फसल के लिए बहुत ही आवश्यक हो जाते हैं। और potash तो वो तत्व है जो प्रत्येक फसल के अंदर बुवाई के समय दिया ही जाना चाहिए, जिससे जर्मिनेशन बहुत अच्छे से आ सके। तो दोस्तों, सरसों की फसल में जब आप डीएपी अथवा एनपीके ले रहे हैं, देखिए डीएपी के अंदर potash जीरो प्रतिशत रहती है, जबकि एनपीके के अंदर जो बारह बत्तीस सोलह की फॉर्मुलेशन रहती है तो उसमें potash होती है सोलह परसेंट और डीएपी के अंदर जीरो परसेंट रहती है। तो ऐसी स्थिति में आप potash एनपीके के साथ भी जोड़ें और डीएपी के साथ तो आपको हमेशा potash जोड़नी ही होती है बुवाई के समय। अब यहाँ पे एक प्रश्न हमारा बना रहता है कि क्या डीएपी अथवा एनपीके के साथ जो sulphur है वो डाल सकते हैं। तो दोस्तों, मार्केट के अंदर अलग-अलग वेरिएंट sulphur के हैं, जैसे लिक्विड sulphur हो गया, 80% डब्ल्यूडीजी sulphur हो गया या 90 जी sulphur हो गया। तो जो बेंटोनाइट sulphur है ये एक पॉलिश रूप से sulphur है, जो गोली होती है या दाना होता है उसके ऊपर पॉलिश रहती है, बेंटोनाइट पत्थर के ऊपर ये मिक्स होकर के बनाया जाता है। तो दोस्तों, ये बुवाई के समय ही प्रयोग इसलिए किया जाता है कि जैसे हम इसे बुवाई में प्रयोग करते हैं तो धीरे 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 घुलता है और जो बीज होता है वो जर्मिनेशन के बाद जो जड़ें छोड़ता है वहाँ से sulphur तत्व को पुटअप करता रहता है धीरे धीरे। और जो डिजीज़ sulphur से संबंधित रहती हैं, जैसे sulphur की कमी से फंगल इन्फेक्शन का आना, वो भी नहीं आती है। और साथ ही जो ज़मीन का पीएच वैल्यूएशन होता है वो भी मेंटेन रहता है, जिससे हमारा जो पौधा है अच्छे से ग्रो करे, अच्छे से ब्रांचिंग करे। तो इन सब के लिए जो बेंटोनाइट sulphur है वो बहुत ही संगत है और एनपीके और डीएपी के साथ में आप इसे आसानी से डाल सकते हैं, इसका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं है। बाकी सल्फरों के अंदर ये रहता है कि वो बॉन्डिंग बना लेते हैं, जिससे कठोर मॉलिक्यूल के कारण sulphur की अच्छी अवस्था हमारी फसलों के लिए नहीं होती है।
तो आप बुवाई के समय बेंटेनाइट जो sulphur रहता है उसी को प्रयोग करें। अगर आप बुवाई में डीएपी अथवा एनपीके के साथ साथ potash और sulphur डाल रहे हैं तो आपको मैं गारंटी दे सकता हूं कि आपका जो सरसों का जमाव है वो बेहतर आएगा और साथ ही आपके जो पौधे हैं वो अच्छे से ग्रो करेंगे। लेकिन उससे भी पहले आपको खेत की जुताई अच्छे से करनी होती है, अच्छे से नमी मेंटेन रहे इसलिए पलेवा करना होता है। और अगर आप ये सब कर लेते हैं और डीएपी की मात्रा जैसे 50 किलोग्राम पर एकड़, potash की मात्रा अगर आप रेड potash ले रहे हैं, एमओपी ले रहे हैं तो उसकी 50 किलोग्राम पर एकड़, या फिर अगर आप बायो potash ले रहे हैं तो उसके अलग अलग वेरिएंट है, 10 के जी, 4 के जी, 5 के जी या 50 के जी आप उसमें से ले सकते हैं। और जो sulphur रहता है आप 1 किलोग्राम से 2 किलोग्राम प्रति बीघे की दर से आप डला सकते हैं। और साथ ही दोस्तों एक बात विशेष तौर पर आपको ध्यान रखने योग्य है कि जिन खेतों के अंदर वाइट ग्रब अथवा दीमक की शिकायत है आप वहाँ फिप्रोनिल 0.3% वाला 5 किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से लें और आप इन सभी को मिक्स करके यूरिया के दानों के साथ आप सरसों को मिला करके या फिर आप मशीन से अगर बुवाई करा रहे हैं अच्छे से बुवाई करा लेते हैं तो आपका जर्मिनेशन भी अच्छा मिलेगा। और दोस्तों शुरुआती स्टेज में जो आपके पौधे की ग्रोथ है वो भी अच्छी मिलेगी। और जब आप सिंचाई कर रहे होते हैं तो उस समय भी आप किन खादों का प्रयोग करेंगे वो अगले वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो इससे होता यही है कि हमारी फसल का ऑल ओवर जो ग्रोथ होता है वो अच्छा होता है, जिससे अच्छे उत्पादन की संभावना बन जाती है।
अतः सरसों की बुवाई में आप भी sulphur और potash का प्रयोग डीएपी अथवा एनपीके के साथ जरूर करें। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आप हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर बेल आइकन बटन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाएं। तो आज के वीडियो में केवल इतना ही। नमस्कार साथियों।